Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आज का मेरा टॉपिक है संख्या पद्धति, जो अपन पढ़ रहे थे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पैटर्न पर, इसका सेकंड पार्ट। तो आज के पार्ट में मैं आपको बताऊंगा कि किसी भी संख्या के घात में जब कोई बड़ी संख्या हो तो उसका इकाई का अंक क्या होता है। क्लियर? मतलब किसी संख्या किसी संख्या के घात का इकाई अंक, unit place digit, to find the unit place digit. जैसे एग्जांपल के लिए सपोज मैं कहीं कोई संख्या लिखता हूं, मान लो लिखा मैं three two five seven nine और टू the power मैंने यहाँ पर लिख दिया सेवेंटी टू। अब इस तरह से हमको ये बताना है कि इस संख्या को यदि हम हल करेंगे तो उसके इकाई में कौन सा अंक आएगा। तो नेचुरली आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि इतनी बड़ी संख्या का हम घात नहीं निकाल सकते। तो इस तरह के घात का इकाई का अंक ज्ञात करने का एक ट्रिक्स होता है, एक शॉर्टकट फार्मूला होता है, जिसको हम ओनली ऑब्जर्वेशन से बता सकते हैं। तो यहाँ पर मैं स्टार्ट करता हूँ कि हम इसको क्लासीफाई किए हैं थ्री पार्ट में। जो जीरो से नाइन तक के हमारे पास अंक होते हैं, जीरो टू नाइन तक के जो डिजिट्स होते हैं उनको हम थ्री पार्ट में क्लासीफाई करके रखे हैं और उसको हम इस तरह से पढ़ते हैं। तो सबसे पहले अपन देखते हैं, यदि इकाई में, यदि संख्या के इकाई में संख्या के इकाई में क्या हो, जीरो हो, वन हो, फाइव हो या सिक्स हो, इनमें से कोई एक हो, या तो जीरो हो या तो वन हो या तो फाइव हो या सिक्स हो, तो इकाई का अंक क्या होता है। इसका बहुत सीधा सरल फार्मूला है। तो उस कंडीशन में इकाई का अंक, जो ये इकाई का अंक है वही होता है। फॉर एग्जाम्पल सपोज मैं कहीं पर लिखा five two nine seven six और इसके घात में कोई भी संख्या लगा दिया, मान लो इसके घात में लगा दिया मैं एट्टी टू, ये लगा दिया। अब इसके इकाई में कौन सा अंक आएगा ये जानना है, तो ये बहुत आसान नियम है। यदि इनमें से कोई हो तो यहाँ पर संख्या का जो इकाई का अंक होता है, जो कि यहाँ पर सिक्स है, यही यही क्या होगा, इकाई का अंक होगा।
माने जो अंक होगा वही रिपीट होगा, उसमें कुछ करने का आवश्यकता नहीं है। अब इसको मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं कि ऐसा क्यों हो जाता है। क्योंकि जीरो, वन, फाइव और सिक्स का नेचर क्या है कि जितने बार भी मल्टीप्लाई होगा वह वही आएगा। जैसे सिक्स को देखिए, सिक्स यदि सिक्स के बाद साथ मल्टीप्लाई होगा एक बार तो कितना आएगा, थर्टी सिक्स आएगा। अब सपोज इसके साथ मैं सिक्स को मल्टीप्लाई करूं तो फिर सिक्स से मल्टीप्लाई होकर छः छः के छत्तीस, फिर सिक्स आएगा। यदि और आगे मैं सिक्स मल्टीप्लाई करूं तब भी सिक्स आएगा। यही नेचर फाइव का भी है, पाँच पच्चे पच्चीस, फिर पच्चीस में पाँच का मल्टीप्लाई करूं, मतलब जीरो, वन, फाइव या सिक्स, ये चार ऐसे नंबर हैं जिनके इकाई में यदि ये हों तो घात कुछ भी हो, एनी वन, घात कुछ भी हो, उसके इकाई में वही अंक आएगा जो इस संख्या के इकाई में था। तो सबसे आसान रूल है पहला, ये डिजिट बस आपको याद करना है और आपको समझना भी है, क्योंकि ये कुछ ऐसे नंबर हैं जो खुद से मल्टीप्लाई होकर खुद को देते हैं। छः छः के साथ मल्टीप्लाई होकर सिक्स ही देगा, फाइव फाइव के साथ फाइव, वन वन के साथ वन ही देगा और जीरो तो जीरो ही देगा। क्लियर? तो ये पहला रूल है। नेक्स्ट रूल अपन देखते हैं, यदि इकाई में चार हो, फोर, बहुत आसान मेथड है लेकिन बहुत काम का है, डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछा जाता है। और आगे आपको मैं जब संख्या पद्धति में आगे जब आपको डेप्थ में लेके जाऊंगा तो इस रूल का हम बहुत जगह उपयोग करेंगे, इसलिए भी बेसिक चीज़ों के लिए जरूरी है। सेकंड देखो, यदि इकाई में, यदि संख्या की इकाई में क्या हो, चार हो, फोर के लिए रूल है ये कि यदि फोर हो तो क्या होगा। देखिए तो यहाँ पर हम एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज मैंने लिखा नाइन टू फाइव फोर और इसका मैंने घात लिख दिया सपोज यहाँ पर थर्टी टू। एक एग्जांपल ये लिया और दूसरा एग्जांपल ले लिया, सेम नंबर को ले लेता हूँ मैं नाइन टू फाइव फोर और यहाँ पर घात में ले लिया सपोज मैंने फिफ्टी फाइव, ये ले लिया। अब यहाँ पर दो एग्जाम्पल मैंने लिया है, इसको आप ध्यान से देखिए। यहाँ पर इसका जो घात है वो कैसी संख्या है, वो सम संख्या है, इवन नंबर है। और यहाँ पर जो मैंने घात लिया है ये ये क्या है, विषम संख्या है, ऑड नंबर है। तो ये किस किस तरह से बिहेवियर करेगा देखिए, यहां पर ये चार है इकाई में और यहां पर चार है। यदि इसका सम बार में गुणा करूं, जैसे फोर का फोर के साथ मल्टीप्लाई करूं दो बार, दो मतलब सम संख्या है, तो चार चौक क्या होगा, सोलह होगा। लेकिन यदि इसी का मैं विषम बार गुणा कर दूं, आठ टाइम्स मल्टीप्लाई कर दूं, four into four into four, तो यहाँ पर आप देखिए ये चार चौक सोलह हो जाएगा और सोलह में फिर चार का गुणा हो जाएगा तो सोलह चौक क्या हो जाएगा, चौसठ, सिक्सटी फोर हो जाएगा। क्लियर? आप यहाँ पर देख रहे हैं कि जब इसका पावर सम है तो इसके यूनिट में आ रहा है सिक्स, और जब इसका पावर विषम है, आठ है, तब इसके यूनिट में आ रहा है फोर। तो यहाँ पर ये रूल बन जाता है, रूल को आप ध्यान से सुनेंगे। यदि किसी संख्या के इकाई में चार हो और उसका टोटल जो पावर है वह यदि सम संख्या हो तो उसके इकाई में सिक्स आएगा। क्लियर। और यदि किसी संख्या के घात में विषम हो, यदि इसकी इकाई में चार हो और घात क्या हो, विषम हो, तब उसके भी इकाई इकाई में क्या आता है, वो स्वयं आता है, चार आता है। ये रूल आप ध्यान रखेंगे। कुल मिला के आपको सिर्फ यह देखना है कि घात सम है या विषम है। सम है तो इकाई में छह आएगा और विषम है तो इकाई में चार आएगा। ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि क्यों ऐसा आता है। क्लियर। तो चार का रूल इस तरह से होता है। नेक्स्ट है नाइन का फार्मूला। क्लियर। ये तो आपको समझ में आ गया होगा, बहुत आसान है, बस थोड़ा सा ध्यान देना है, इसके बाद कुछ नहीं इसमें। इसमें जो तीसरा पैटर्न है, चौथा पैटर्न है, वो सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट है, लास्ट में जो बताऊंगा मैं आपको। यदि इकाई में थर्ड नंबर देखिए नाइन हो तो नाइन का नेचर कैसा है, यहाँ पर एग्जांपल देखिए। एग्जांपल नंबर फर्स्ट में यहाँ लिखता हूँ। सपोज मेरे पास कोई नंबर है seven two five three nine और इसके पावर में मैंने लिख दिया मान लो सिक्सटीन। इस तरह से यहाँ भी सम विषम के हिसाब से होता है। और दूसरा एग्जांपल मैंने लिया है, सेम नंबर ले लिया seven two five three nine और पावर में मान लो लिख दिया मैंने आ, कुछ भी लिख दिया, ट्वेंटी सेवन लिख दिया मैंने। यहाँ पर सिक्सटीन मतलब क्या लिया है, सम लिया है, और ट्वेंटी सेवन मतलब यहाँ पर मैंने क्या लिया, विषम। जैसे चार का रूल है उसी तरह से। अब उसको आप एग्जाम्पल से समझिए, नाइन का बिहेवियर कैसा है। नाइन यदि सम बार गुणा हो, दो चार छः आठ ऐसा गुणा हो, तो नाइन इंटू नाइन, नौ निया इक्यासी, एट्टी वन होता है। और तब आप देखिए इसके इकाई में क्या आ गया, वन आ गया। लेकिन यदि यही विषम बार गुणा हो, जैसे यहाँ ट्वेंटी सेवन विषम है तो विषम आप गुणा होगा तो nine into nine into nine तीन बार गुणा कर दिए जो कि विषम है, तो ये जब मल्टीप्लाई होगा तो कितना हो जाएगा, आप देखिए ये हो गया एट्टी वन और फिर नाइन का गुणा करेंगे तो ये इसके साथ में मल्टीप्लाई होगा क्या हो जाएगा, नाइन देगा। क्लियर। तो नाइन वन के साथ में मल्टीप्लाई होकर फिर क्या दे रहा है, नाइन दे रहा है। तो यहाँ रूल क्या बन गया, यदि इकाई में किसी संख्या के इकाई में नाइन हो और उसका जो टोटल पावर है वह सम संख्या हो, सिर्फ आपको यहाँ पर सम विषम देखना है, वह यदि सम संख्या हो तो फिर उसके आंसर के इकाई में क्या आएगा, वन आएगा। क्लियर। और दूसरा देखिए, यदि किसी संख्या के इकाई में नाइन हो और यदि उसका कुल पावर विषम हो तो हल करने के बाद उसके इकाई में क्या आएगा, नौ आएगा। ये रूल आप ध्यान में रखेंगे। क्लियर। तो थर्ड नंबर का रूल हो गया, ये तीनों बहुत आसान है। अब फोर्थ नंबर का जो रूल मैं आपको बताऊंगा वो बहुत इंपॉर्टेंट और थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। देखिए अब क्या क्या नंबर अपने पास बच गए, जीरो से लेके नाइन तक में जितने नंबर बन बच गए, ये हम फोर्थ नंबर के रूल में पढ़ेंगे। क्लियर? तो फोर जब इकाई में कौन कौन से नंबर बच गए अपने पास, टू थ्री सेवन एट, बाकी नंबर हो गए, ये रूल। तो ये तीनों, ये चारों नंबर के लिए एक ही रूल काम करेगा। सबसे पहले आप ध्यान दीजिए कि यहाँ पर टू थ्री सेवन एट जो नंबर है उसमें जो रूल टू के लिए अप्लाई होगा वही रूल थ्री के लिए भी, वही सेवन के लिए भी, वही एट के लिए। तो मैं किसी एक नंबर को लेके आपको समझा रहा हूँ, सपोज मैं टू को लेके समझा रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं आपके समझाने के लिए चार एग्जाम्पल लिख रहा हूँ। क्लियर? सपोज मैं एक एग्जाम्पल लिया थ्री फाइव नाइन टू, ये सपोज मैंने एक नंबर लिया, इसके इकाई में लिया मैंने टू, मतलब इन चारों में से कोई भी एक ले सकते हैं। आप एक चीज ध्यान देंगे, मैं टू को एग्जांपल लेके समझा रहा हूं, लेकिन बाकी के लिए भी यही रूल अप्लाई होगा। अब इसके पावर में मैंने लिख दिया सपोज सेवनटीन लिख दिया ये। अब सेकंड एग्जांपल इसमें लिया, सेम नंबर को लेता हूं मैं seven three five nine two और यहाँ पर लिख दिया एटीन। थर्ड नंबर में लिया suppose seven three five nine two power suppose nineteen और फोर्थ नंबर में सेम नंबर को लिया seven three five nine two और एग्जांपल में लिया ट्वेंटी। यहाँ पर आप ध्यान देंगे मैंने पावर को जानबूझ के एक एक इंक्रीज करके लिया है, पहले सेवनटीन फिर एटीन फिर नाइनटीन फिर ट्वेंटी। तो इसके रूल को आप थोड़ा ध्यान से समझना। इसमें क्या करते हैं, इसका जो घात होता है, ये घात है सेवनटीन पावर है उसका, उसमें चार को डिवाइड करते हैं, फोर को। तो क्या करेंगे अपन, सेवन डिवाइडेड बाई फोर और यहाँ पर अपन देखेंगे शेषफल, इसका रिमाइंडर देखेंगे कि भाग देने से रिमाइंडर कितना होगा। तो चार चौक सोलह, फोर फोर सिक्सटीन और रिमाइंडर कितना होगा वन। तो यहाँ पर रिमाइंडर आया वन। क्लियर? अब जब हमको रिमाइंडर मिल जाता है तो रिमाइंडर मिलने के बाद इसका जो इकाई का अंक होगा, इकाई का अंक, तो इकाई का अंक निकालने का फार्मूला क्या होता है देखिए, यहाँ पर जो यूनिट प्लेस में है, यहाँ पर जो यूनिट प्लेस में है उसमें इस शेषफल को, रिमाइंडर को लिखते हैं। मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा, two to the power one, two to the power one. यहाँ पर देखिए ध्यान से समझिए आप, यहाँ इकाई में कौन सा नंबर है, टू है। क्लियर? और रिमाइंडर कितना आया वन। तो यहाँ का जो यूनिट प्लेस है उसमें इस रिमाइंडर को लिखते हैं, इसको सॉल्व करेंगे कितना आएगा टू। इस तरह से उसके इकाई के अंक में कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा।
सेम काम यहाँ रिपीट करेंगे। यहाँ पर क्या करेंगे हम, इसके पावर में कितना है एटीन और इसमें फोर डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर इसका जो शेष फल आएगा, यहाँ इसका शेष फल कितना आएगा, चार चौक सोलह, टू आएगा, इसीलिए मैं एक एक इंटरवल में लिया हूँ। तो शेष फल टू आएगा। तो उस कंडीशन में इसका इकाई अंक, इसका जो इकाई का अंक होगा वो हो जाएगा two to the power two. मतलब क्या कर रहे हैं हमको हमेशा यहाँ यूनिट प्लेस में जो नंबर होगा, जैसे सपोज यहाँ थ्री होता तो यहाँ पर हम थ्री लिखते हैं ना, मतलब उसके यूनिट प्लेस में जो नंबर होगा उसमें क्या करना है, इसके शेष फल को लिखना है। तो two to the power two equal to क्या हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा। तो इसका इकाई का अंक कितना आ गया, फोर। यही काम यहाँ पर करेंगे। अब हम क्या करेंगे, नाइनटीन में फोर डिवाइड कर देंगे, मतलब यहाँ पर जो भी पावर रहेगा उसमें फोर को डिवाइड करना है। फोर डिवाइड करने के बाद उसमें शेष फल आपको निकालना है। यहाँ पर चार चौक सोलह, तीन बचेगा, शेष फल थ्री हो जाएगा। तो यहाँ पर जो इकाई का अंक होगा, इकाई का अंक निकालने के आप क्या करेंगे, उसके इकाई के अंक में इसके पावर को लिखेंगे, मतलब कितना हो जाएगा एट। क्लियर। और लास्ट में मैंने यहाँ पर ट्वेंटी लिखा है, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, ट्वेंटी अपॉन फोर, और यहाँ पर शेष फल आपको कितना आएगा, चार पंचे बीस, पूरा भाग चला गया तो शेष फल कितना हो गया शून्य। और यहाँ पर इसका जो इकाई का अंक होगा, इकाई का अंक उसका मान हो जाएगा two to the power four. Clear. तो कितना हो जाएगा, आठ आठ दूनी सोलह, ये सिक्सटीन। तो सिक्सटीन फिर आया तो मतलब इसका इकाई का अंक सिक्सटीन नहीं होगा ना, यूनिट का प्लेस फिर कितना होगा इसका, ये सिक्स होगा। इसके यूनिट प्लेस लेंगे आप। ये रूल है, एक बार मैं रिपीट करता हूं, ध्यान दीजिए। जब इकाई में टू, थ्री, सेवन या एट हो तो उस कंडीशन में उस संख्या के घात में जो होगा उसमें चार को विभाजित करते हैं। चार को विभाजित करने पर जो रिमाइंडर आता है, जो शेष फल आता है, उस शेष फल को हम उस इकाई के घात में लिखते हैं। उसको हल करने से जो आता है वो उसका इकाई का अंक होता है। क्लियर। तो ये जो चौथा नंबर का रूल है सबसे इंपॉर्टेंट है। इस तरह से आप यूनिट प्लेस डिसाइड कर सकते हैं। अब एक इंपॉर्टेंट बात आपको लास्ट में बता दूं कि जैसे यहाँ पर मैंने एक एक संख्या लिया हुआ है, सपोज कई संख्याओं का गुणा हो, ठीक है, तब हम क्या करते हैं, देखिए तो क्लियर है रूल, आप रूल को एक बार रिवाइज करेंगे आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट नोट बताता हूं आपको मैं कि सपोज अपने पास two or more than two numbers हैं, मैं दोनों तीनों रूल को अप्लाई करके आपको एक एग्जांपल लेता हूं। सपोज हमको क्वेश्चन में ऐसा पूछा हुआ है, आप इसको स्पेशल नोट करके ध्यान रखेंगे। सपोज मैंने लिखा थ्री नाइन टू फोर और फाइव, ये लिखा, इसका पावर लिख दिया मैंने थर्टी टू इंटू, इसके बाद मैंने लिखा suppose four five six four, इसका पावर लिख दिया ट्वेंटी, और फिर मैंने लिख दिया यहाँ पर nine two five three to the power ten, ये मैंने लिख दिया तीन नंबर। अब इसके इकाई के अंक में क्या आएगा ये हमको बताना है। तो आप रूल कैसे निकालेंगे, देखिए सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे इकाई में क्या है इसका फाइव। तो पहले नियम में मैंने बताया कि यदि इकाई में क्या हो, जीरो हो, वन हो, फाइव हो और सिक्स हो, ये रूल आपको याद रखना पड़ेगा। उस कंडीशन में घात कुछ भी हो उसका इकाई का अंक वही होता है जो इसके इकाई का अंक है। तो यहाँ पर जो इकाई का अंक आप निकालेंगे, यहाँ पर जो आप इकाई का अंक निकालेंगे वो यहाँ पर इकाई का अंक क्या हो जाएगा, फाइव। अब इसके लिए रूल अप्लाई कीजिए तो फोर है, तो फोर का रूल मैंने क्या बताया आपको, जब यहाँ पर फोर होता है तो पावर में इवन आठ देखते हैं, सम विषम देखते हैं, क्लियर। तो यहाँ पर देखिए क्या है, बीस सम संख्या है, यहाँ पर ट्वेंटी क्या है, सम संख्या है। और मैंने बताया था कि जब सम संख्या हो तो चार चौक सोलह, यूनिट प्लेस में क्या आता है, सिक्स आता है। तो इसके यूनिट प्लेस में कितना आ गया, सिक्स आ जाएगा इंटू। अब ये मैंने अभी लास्ट रूल बताया वो है थ्री, तो जब यहाँ पर क्या होगा लास्ट में थ्री हो या सेवन हो एट हो, तो उस कंडीशन में क्या करते हैं अपन, ये जो टेन होता है इसमें क्या करते हैं, चार को भाग देते हैं। तो यहाँ पर देखिए चार को इसमें भाग दोगे, चार दूनी आठ, शेषफल कितना बचा दो, तो शेषफल दो बचा, तो तीन में क्या करेंगे आपको टू को पावर करेंगे, क्योंकि जो नंबर होता है उसमें इसके रिमाइंडर को शेषफल को घात करते हैं, तो तीन दूनी छः, ये सिक्स हो गया। अब इसको आपको मल्टीप्लाई करना है, इकाई का अंक ज्ञात करने के लिए तीनों को मल्टीप्लाई करना है। तो ये हो गया छः पंचे तीस गुणी छः, ये हो गया जीरो, छः तिया अट्ठारह, इसका इकाई का अंक क्या होगा, जीरो होगा। तो ये क्या हो जाएगा, इसका यूनिट प्लेस होगा, क्लियर। इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, किसी भी संख्या के घात के इकाई के अंक को ज्ञात कर सकते हैं। तो एक छोटा सा टॉपिक मैंने आपको संख्या पद्धति पर आपको समझाया जो कि बहुत ही जरूरी था। आगे का मैं आपको टॉपिक जो लेके आऊँगा तो यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट सूचना आपको दे दूं मैं कि अब मैं अपने mathematics के क्लास को टू पार्ट में डिवाइड करके पढ़ाऊंगा। एक तो Banking, Railway, S S C आपके सी सेट के हिसाब से ट्रिकी और शॉर्टकट मेथड पर पढ़ाऊंगा उस सिलेबस को लेके, और दूसरा जो मेरा वीडियो आएगा वो CGPSC के मेंस के सिलेबस को पॉइंट टू पॉइंट लेके पढ़ाऊंगा। तो आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से मेरे वीडियो लगातार देखते रहिए। बस आपको एक सजेशन है कि आपका यदि बेसिक mathematics पुअर है तो आप मेरे फर्स्ट पार्ट के वीडियो को जरूर देखें और वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और आप इससे लाभान्वित होइए। Okay, thank you.